हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के सेशन में मैं आप लोगों के साथ बीपीएससी 4.0 की साइंस की सीरीज़ यहाँ पे कंटिन्यू करूँगी और आज का जो सेशन है ये आपका डे फाइव यहाँ पे होने वाला है, जिसके अंदर मैं आप लोगों के साथ आईयूपीएसी नेमिंग और फंक्शनल ग्रुप को यहाँ पे डिस्कस करूँगी। और अगर आपको ये सेशन यहाँ पे पसंद आता है तो इससे पहले वाला जो सेशन है वो आप जरूर देखिएगा, जिसमें हमने कार्बन एंड इट्स कंपाउंड का जो बेसिक है वो यहाँ पे डिस्कस किया और कार्बन की चेन की अब हम यहाँ पे नेमिंग किस तरीके से करेंगे वो डिस्कस करेंगे। मैंने आप लोगों के साथ जब लास्ट सेशन यहाँ पे कंप्लीट किया था तब मैंने बताया था कि कार्बन में अगर एक कार्बन होता है तो उसे मिथ बोलते हैं, दो कार्बन होता है तो इथ बोलते हैं। इस तरीके से अगर मेरे सामने यहाँ पे तीन अलग-अलग कार्बन की चेन दिया जाए, जिसमें आप देख सकते हैं कि ये आपकी स्ट्रेट चेन है, सीधी चेन है, इसमें एक जगह पर यहाँ पे आपकी ब्रांचिंग हो गई और इसमें यहाँ पे ब्रांचिंग हुई एक ही जगह पर, पर दो आपके कार्बन यहाँ पे आ गए। तो ऐसे केस में इनके नाम क्या होंगे और इनके नाम किस तरीके से लिखे जाते हैं। सबसे पहले आपको अगर किसी भी कार्बन चेन की नाम अगर उसका लिखना है तो उसमें आपको क्या करना होता है, ये ढूंढना होता है कि लंबी से लंबी चेन कौन से आपकी बन सकती है। तो देखिए ये तो बिल्कुल सीधी चेन है तो इसमें तो कुछ आपका कोई चेंज होगा नहीं, तो आप काउंट कर लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः। छः किसको बोलते हैं, आप कहेंगे मिथ, फिर इथ, फिर प्रॉप, फिर ब्यूट, फिर पेंट, फिर हेक्स। तो ये होता है हेक्स। हेक्स आप यहाँ पे लिखेंगे और देखिए हर जगह पर सिंगल बॉन्ड है और मैंने आपको बताया था सिंगल बॉन्ड के लिए हम क्या लिखते हैं, एन लिखते हैं। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, हेक्सेन यहाँ पे हो जाएगा। अगर हम दूसरे चेन की बात करें तो सबसे पहला काम जो फर्स्ट स्टेप होता है वह आपको लंबी चेन ढूंढना है। तो देखिए अगर आप इस तरीके से इस चेन को देखते हैं तो इसमें एक दो तीन चार, चार कार्बन है। इस तरीके से इस चेन को देखते हैं तो इसमें एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन है। पर ये जो सीधी वाली चेन को अगर आप देखते हैं तो इसमें छह कार्बन है। तो छह कार्बन को आप यहाँ पे इसे कंसिडर करेंगे। और इसके बाद ये जो ब्रांच में आपका लिया हुआ है, यानी कि इस कार्बन को इसका भी नाम लिखना है, पर इस कार्बन की काउंटिंग आप एक बार यहाँ से करेंगे तो देखिए एक दो तीन, यानी कि तीसरे नंबर पे लगा है और यहाँ से एक दो तीन चार चौथे नंबर पे लगा है। तो हम तीसरे नंबर पे इसको यहाँ पे लेंगे, यानी कि तीसरी जगह पर क्या लगा है, एक कार्बन को क्या बोलते हैं, मैंने आपको बताया था मिथ बोलते हैं, मिथ। तो थ्री मिथ हम यहाँ पे लिखेंगे और क्योंकि ये आपका ब्रांचिंग में है तो उसके लिए आता है वाई एल मिथाइल, यानी कि तीसरे नंबर पे क्या लगा हुआ है, एक कार्बन लगा हुआ है, इसका मतलब ये है। और अगर हम इस पूरे चेन का नाम लिखें तो ये पूरे चेन में कितने कार्बन है, छह कार्बन है और छह कार्बन को बोलते हैं हेक्सेन।
अब इस चीज को आप रिवर्स पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे? अगर आपको क्वेश्चन में ये दिया दिया जाए कि थ्री मिथाइल हेक्सेन को आप ड्रॉ करोगे तो क्या बनेगा, तो आप इसे किस तरीके से पढ़ोगे? पीछे से आगे, पीछे से आगे मतलब हेक्सेन मतलब छह कार्बन की एक चेन है और सारी जगह पे कैसा बॉन्ड है? सिंगल बॉन्ड है क्योंकि एन लगा हुआ है, और साथ ही साथ तीसरी जगह पे मिथ यानी कि एक कार्बन यहाँ पे लगा हुआ है, तो आप इस तरीके से पढ़ेंगे। अब अगर हम नेक्स्ट केस देखें तो नेक्स्ट केस में भी सबसे लंबी चेन यही है, तो ये आपका क्या हो जाएगा? ये आपका हो जाएगा छः मतलब हेक्स हो जाएगा। बट ये तीसरे नंबर पे क्या लगा हुआ है? तीसरे नंबर पे इस बार दो कार्बन लगे हैं। दो कार्बन को हम क्या पढ़ते हैं? दो कार्बन को हम पढ़ते हैं इथ। तो हम लिखेंगे कि तीसरे नंबर पे, जैसे कि वन टू थ्री, यहाँ से काउंट करेंगे तो चौथे नंबर पे आ जाएगा, आपको सबसे लोएस्ट वाला लेना होता है, तो थ्री, इसके बाद यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे मिथाइल नहीं आएगा, सॉरी मिथाइल क्यों नहीं आएगा, मिथ आता है आपका दो कार्बन के लिए, यहाँ पे आ जाएगा थ्री इथाइल, उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा हेक्सेन। तो इस तरीके से आप कार्बन की चेन की जो है नेमिंग यहाँ पे कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर आपको इससे ही उल्टा बनाना होगा तो आपका क्या कहोगे, हेक्सेन मतलब हेक्स मतलब छह कार्बन, छह कार्बन की चेन में तीसरे नंबर पे दो कार्बन जो है इस तरीके से लगे हुए हैं। साथ ही साथ आपको आइसोमर भी यहाँ पे आपके एग्जामिनर पूछ सकते हैं, जैसे कि पेंटेन के आइसोमर बनाइए। तो पेंटेन का मतलब क्या होता है, पेंटेन का मतलब होता है पांच कार्बन, पांच कार्बन की चेन। और आइसोमर क्या बताता है कि किसी भी कार्बन की चेन के कितनी जो स्ट्रक्चर हैं वो आपके तैयार हो सकते हैं। जैसे कि अगर मैं पेंटेन का यहाँ पे बनाने लगूं तो पेंटेन में सबसे पहले आप कैसा बना सकते हो, सबसे पहले आप सीधी कार्बन की चेन बना सकते हो, एक ऐसा बना सकते हो पांच कार्बन का। एक केस ऐसा कर सकते हो कि चार कार्बन को आप सीधा लगा दो, एक कार्बन को इस तरीके से ब्रांच में लगा दो, ये दूसरा केस हो गया। अब तीसरे केस में क्या कर सकते हो कि तीन कार्बन को सीधा लगा दो और बीच वाले कार्बन में एक ऊपर एक नीचे लगा दो। तो आपको पेपर में पूछा जाता है कि पेंटेन के कितने आइसोमर बनते हैं, तो आप कहेंगे एक, इसका नाम हो गया N hexane, sorry N pentane, जो स्ट्रेट चेन होती है, सीधी चेन होती है, उसके आगे एन लगाते हैं। इसमें जब एक जगह पे इस तरीके से ब्रांचिंग होती है तो इसे बोलते हैं आइसो, और इस तरीके से आपकी दो जगह से ब्रांचिंग होती है तो बोलते हैं न्यू। तो यहाँ पे आपसे पूछा जा सकता है कि पेंटेन के कितने आइसोमर हैं, तो आप कहेंगे तीन आइसोमर है। और ये जो आइसोमर है ये बनने कहाँ से स्टार्ट होते हैं ये भी आपसे पूछा जा सकता है। मैंने आप लोगों के साथ कार्बन की चेन डिस्कस की थी। सबसे पहले था मिथ। मिथ में तो भाई एक ही कार्बन है तो उसका क्या ही आइसोमर बनेगा, तो मिथ में, मिथेन में नहीं बनता। इथेन में दो कार्बन है, दो कार्बन को आप जैसे मर्जी लगाओगे वो आपकी सीधी ही कहलाएगी, तो ये भी आपका नहीं हो सकता। मिथ इथ के बाद आता है प्रॉप। प्रॉप में तीन कार्बन है, अगर मैं तीन कार्बन को ऐसे लगाऊं, चाहे तीन कार्बन को मैं ऐसे लगाऊं, दोनों ही आपके क्या है, सेम है, तो इसमें भी आपका आइसोमर नहीं बनेगा। तो आइसोमर कहाँ से बनता है? आइसोमर आपका बनता है ब्यूटेन से, मतलब चार कार्बन से, और इसके दो आइसोमर होते हैं। ब्यूटेन के यहाँ पे दो आइसोमर, पेंटेन के यहाँ पे तीन आइसोमर, इस तरीके से काम यहाँ पे चलता है। अब अभी आप लोगों ने ये कार्बन की चेन देखी, पर अगर इस कार्बन की चेन में मैं यहाँ पे Cl लगा दूं तो इसका नाम यहाँ पे बदल जाएगा, इसका नाम बन जाएगा क्लोरो हेक्सेन। अब ये बना कैसे, इसके लिए आपको फंक्शनल ग्रुप देखने होंगे। अब मैं आप लोगों के साथ फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे डिस्कस करती हूँ और उसके बाद इन टॉपिक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले मैंने लिखा है कार्बोक्सिलिक अम्ल। अब कार्बोक्सिलिक अम्ल की बात करें तो इसको पहचानने के लिए आप लोगों को क्या-क्या चीजें पता होनी चाहिए, सबसे पहले हमें ये देखना है। तो अगर कार्बोक्सिलिक अम्ल का जो जनरल सूत्र है वो देखें तो वे होता है आपका R C R O O H. तो ये आपका क्या है, ये आपका है एक ग्रुप जो कि कार्बोक्सिलिक एसिड को क्या दर्शाता है। अब इसके अलावा अगर हम इसके सफिक्स की बात करें, यानी कि अनुलंगन की बात करें, तो ये आपका होता है ओइक एसिड। अब मैं क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ, इसको जरा समझने के लिए जरा हम इसके एक सूत्र को यहाँ पे बना के देखते हैं। तो देखिए, यहाँ पे मैंने आप लोगों के साथ लिखा है प्रोपेनोइक अम्ल, यानी कि प्रोपेनोइक एसिड। आपके एग्जाम में किस तरीके का क्वेश्चन पूछा गया था, इस तरीके का एक नाम दिया गया था और ये बोला गया था कि इसमें कौन सा आपका फंक्शनल ग्रुप है ये आपको बताना है। तो सबसे पहले तो अगर आपको कार्बोक्सिलिक अम्ल को पहचानना है तो उसकी सबसे पहली पहचान होगी कि नाम के पीछे आपको ओइक एसिड जो है वो मिल जाएगा। नाम के पीछे मतलब जो सफिक्स होता है वो क्या होगा, ओइक एसिड। अगर ओइक एसिड लिखा हुआ है तो वो आपका कार्बोक्सिलिक एसिड को दर्शाता है। इसके अलावा मैंने आप लोगों के साथ पिछला सेशन लिया था जिसमें मैंने बताया था प्रॉप का मतलब क्या होता है। मैंने आपको एक टेबल आपके साथ डिस्कस की थी जिसमें सबसे पहले था मिथ, फिर था इथ, उसके बाद था प्रॉप। अगर मैं प्रॉप की बात करूं तो प्रॉप में कितने कार्बन होंगे, प्रॉप में आपके टोटल तीन कार्बन होंगे। तो इस तरीके से मैं तीन कार्बन लगा सकती हूँ। अगर हम इसके सूत्र को लिखना चाहें तो तीन कार्बन आपके इस तरीके से दिखेंगे। अब एक कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है, तो हम कहेंगे कि एक कार्बन की होती है टोटल चार वैलेंसी, और चार वैलेंसी के अनुसार अगर एक बॉन्ड ये इस तरफ बना चुका है तो यहाँ पे तीन और बॉन्ड बनाएगा हाइड्रोजन के साथ, क्योंकि ये होते हैं आपके हाइड्रोकार्बन। तो मैंने इस तरीके से दर्शा दी। अब अगर मैं बीच वाले कार्बन की बात करूं तो बीच वाले कार्बन के इधर और इधर एक एक बॉन्ड पहले से है, तो ऐसे केस में क्या होगा, ऐसे केस में एक बॉन्ड बनेगा ऊपर से, एक बॉन्ड बनेगा नीचे, क्योंकि कार्बन को अपनी चार वैलेंसी करनी है। अब अगर हम इस केस में देखें तो कार्बन का ऑलरेडी एक बॉन्ड जो है यहाँ पे बना हुआ है और यहाँ पर वो किस ग्रुप के साथ अटैच होगा, मतलब ये COH बनता है। तो C तो यहाँ पे है, डबल बॉन्ड बनेगा O के साथ और एक OH के साथ इस तरीके से बॉन्ड बनेगा, यानी कि इसको इस तरीके से भी लिखा जाता है और इसे इस तरीके से भी लिखा जाता है, सी ओ ओ एच इस तरीके से आप रीड करते हैं। तो ये हो गया आपका प्रोपेनोइक एसिड। और इसको हम अगर शॉर्ट में लिखेंगे तो सी कितने हैं, सी आप कहेंगे सी यहाँ पे है दो, एच कितने हैं, एच है आपके, ये हो गए आपके तीन, ये हो गए दो, तीन दो पांच, और यहाँ पे सी ओ ओ एच को आप इस तरीके से लिखोगे। तो ये है आपका प्रोपेनोइक एसिड का क्या, प्रोपेनोइक एसिड का यहाँ पे सूत्र। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे देखें तो देखिए इसी को ही अगर आपके एग्जामिनर पूछ लें कि ब्यूटेनोइक एसिड का आप बना के दिखाइए, तो ब्यूटेनोइक एसिड का आप किस तरीके से बनाएंगे जरा देखिए। सबसे पहले तो पहचानने के लिए ब्यूटेनोइक एसिड में ओइक एसिड शब्द छुपा हुआ है तो कार्बोक्सिलिक एसिड का ग्रुप है। और ब्यूटेनोइक एसिड की बात करूं तो ब्यूट मतलब कितने कार्बन, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो इथ मिथ प्रॉप, उसके बाद आता है ब्यूट। ब्यूट मतलब कितने कार्बन, चार कार्बन। तो चार कार्बन हम इस तरीके से लगा सकते हैं, तो मैं इस तरीके से चार कार्बन को लगाऊंगी। इस कार्बन के टोटल चार बॉन्ड बनने हैं तो यहाँ पर तीन इस तरीके से बन जाएंगे, दो ऊपर और नीचे बन जाएगा, एक ऊपर और एक नीचे बन जाएगा। इस कार्बन का होगा क्या कि यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ और ओ एच इस तरीके से आ जाएगा। तो ये हो गया आपका कार्बोक्सिलिक एसिड। और एक चीज और खास बात, ये जो आपका कार्बोक्सिलिक अम्ल है हमेशा ये किनारे पर ही आपको देखने को मिलेगा। क्यों किनारे पर देखने को मिलेगा? क्योंकि अगर इसे बीच में लगा दिया जाए तो इसका एच ग्रुप जो है वो आपका खत्म हो जाएगा। वो अभी आपको आगे क्लियर होगा। आपको इतना याद रखना है कि कार्बोक्सिलिक अम्ल जो है इसका जो अनुलंघन है वो है ओइक एसिड, इसका फॉर्मूला है सी ओ ओ एच और इसे हम इस तरीके से यहाँ पे दर्शाते हैं। अभी इस सेशन को कंप्लीट होते होते मैं आप लोगों के साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी डिस्कस करूंगी, जिससे आपको ये सब चीजें यहाँ पे क्लियर होंगी। अब हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे अल्कोहल को और अल्कोहल का सफिक्स यानी कि अनुलग्न क्या है। अगर हम अल्कोहल फंक्शनल ग्रुप को देखें तो एक कार्बन चेन के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा कि उस चेन के अंदर आपको OH ग्रुप जो है ये आपको देखने को मिल जाएगा। अगर किसी भी कार्बन चेन के अंदर आपको OH ग्रुप यहाँ पे मिल जाए तो वो आपका अल्कोहल को दर्शाता है। साथ ही साथ इसका जो सफिक्स होता है, अनुलग्न होता है, वे आपका क्या होता है, इसका सफिक्स यहाँ पे OL यानी कि जो अल्कोहल शब्द में लास्ट में आपको OL देखने को मिल रहा है, वैसे ही आपको इनके नाम में भी देखने को मिलेगा, जैसे कि प्रोपेनॉल, इसके अलावा ब्यूटेनॉल। तो इस तरीके से अगर आपको किसी भी कार्बन के कंपाउंड के नाम के पीछे आपको ई की जगह, जैसे यहाँ पे प्रोपीन होना चाहिए था, ए एन ई होना चाहिए था, तो ई की जगह आपको ओ एल अगर आपको देखने को मिल जाए तो वो किस चीज को दर्शाता है, वे आपका दर्शाता है कि ये ग्रुप कौन सा है, ये ग्रुप आपका अल्कोहल है।
अब देखिए इसको अगर हम यहाँ पे इसके स्ट्रक्चर को बनाने जाएं तो इथ मिथ प्रॉप, यानी कि प्रॉप मतलब कितने कार्बन, प्रॉप मतलब तीन कार्बन, तो तीन कार्बन हम इस तरीके से दर्शा सकते हैं। और तीन कार्बन में आपको पता है कि ये जो कोने वाले कार्बन है इस पे आपके कितने हाइड्रोजन लगेंगे, इसके आपके तीन हाइड्रोजन लगेंगे। तो मैंने लगा दिए क्योंकि टोटल आपके चार बॉन्ड बनाने जैसे मर्जी। अब बीच वाले कार्बन की बात करूं तो एक बॉन्ड यहाँ से, एक बॉन्ड यहाँ से, तो आपके दो आपके इस तरीके से ये दिख जाएंगे। और इस केस में एक OH ग्रुप आ जाएगा और यहाँ पे आपका क्या होगा, एक एक H लग सकता है। तो ये आपका प्रोपेनॉल का फॉर्मूला है। और अगर यहाँ पे आप ब्यूटेनॉल का फॉर्मूला बनाएंगे तो ब्यूटेनॉल में होगा क्या कि सिर्फ तीन की जगह क्या आ जाएगा, यहाँ पे चार कार्बन आ जाएंगे, एक एक हाइड्रोजन जो है इस तरीके से यहाँ पे आपका शो कर सकते हो आप। अब यहाँ पर आपको मैं एक और चीज यहाँ एक्सप्लेन करूंगी जो कि आपको अगर देखना है तो देखिए यहाँ पे अगर हम इस तरीके से यहाँ पे मेंशन कर दे प्रोपेन टू ऑल, तो यहाँ पे प्रोपेनॉल और प्रोपेन टू ऑल में क्या डिफरेंस है इसको जरा देखते हैं। तो देखिए यहाँ अगर मैं देखूं तो यहाँ पे दो क्यों लिखा हुआ है, दो इसलिए लगा हुआ है कि दूसरे कार्बन पे कौन सा ग्रुप है, OH ग्रुप है। यानी कि प्रॉप मतलब कितने कार्बन, तीन कार्बन, तीन कार्बन में से आ, किनारे किनारे वाले कार्बन में तो हाइड्रोजन होंगे और जो दूसरे नंबर पे कार्बन होगा, चाहे आप इस छोर से गिनो चाहे आप इस छोर से गिनो, दूसरे नंबर पे हो गया ये, तो यहाँ पे आपका OH ग्रुप जो है लगा हुआ है। तो ये डिफरेंस आपको जो है वो देखने को मिलता है। और इस ग्रुप के बारे में आपको याद कर रखना है कि अल्कोहल जो होता है इसका अनुलग्न जो होता है, सफिक्स जो होता है वो क्या होता है, OL, यानी कि नाम के पीछे क्या लगेगा, OL लगेगा और फॉर्मूला क्या है, OH। तो OH अगर आपको कार्बन की चेन में देखने को मिले तो यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप क्या है, अल्कोहल है। अब इसके अलावा जो फंक्शनल ग्रुप है उनको भी हम डिस्कस करते हैं ताकि हम फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व कर सकें। अब मैं आप लोगों के साथ दो अलग-अलग फंक्शनल ग्रुप को साथ में यहाँ पे डिस्कस करना चाहती हूँ क्योंकि दोनों का ही लिंक बैठता है। और आपको ये भी पता होना चाहिए ये जो आपका कीटोन है इससे आपकी इस साल जो आपका बीपीएससी 3.0 हुआ है उसमें आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि इस तरीके से दिया गया था कि ब्यूटेनॉन है यहाँ पे, इसके अंदर कौन सा फंक्शनल ग्रुप जो है वो पाया जाता है। अगर आपको पता होता कि ONE जो है वो आपका कीटोन को दर्शाता है तो सीधा सीधा आंसर था कि कीटोन जो है ये फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे ब्यूटेनॉन के अंदर है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। अब इसके अलावा अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हम ये जो एल्डिहाइड है और साथ ही साथ कीटोन है इनको हम साथ में क्यों पढ़ रहे हैं, तो देखिए इनके अगर मैं यहाँ पे सफिक्स की बात करूं यानी कि अनुलग्न की बात करूं तो ये जो कीटोन होता है इस सॉरी एल्डिहाइड होता है इसमें आपको यहाँ पे AL देखने को मिलेगा, यानी कि नाम के पीछे आपको इस तरह यानी कि जो AL है वो आपको देखने को मिलेगा। और कीटोन का जो अनुलग्न है यानी कि सफिक्स है वो आपको क्या देखने को मिलेगा, ओन, यानी कि नाम के पीछे वन नहीं पढ़ेंगे इसे ओन पढ़ेंगे। तो इसे इस तरीके से जैसे प्रोपेनॉन, ब्यूटेनॉन, इस तरीके से आपको यहाँ पे नाम जो है वो देखने को मिलेंगे। और इसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, वो होता है C double bond O H, यानी कि इस तरीके से आप इसे लिखते हो, और या फिर इसे आप सी एच ओ करके भी लिख सकते हो। तो इसे इस तरीके से लिखा जाता है। और कीटोन की खास बात करें तो कीटोन जो होता है ये कार्बन चेन के बीचों बीच इस तरीके से लगता है। अब क्यों कार्बन चेन के बीच में ये लगता है, इसका ये कारण है। क्यों? क्योंकि अगर इसे कार्बन चेन के किनारे में लगा दोगे तो वो क्या बन जाएगा, एल्डिहाइड बन जाएगा। कैसे बनेगा इसको जरा देखते हैं। मेरे सामने एक है प्रोपेनल। अगर मैं प्रोपेनल को बनाऊं तो प्रोपेनल मतलब प्रॉप मतलब कितने कार्बन, तीन कार्बन, इथ मिथ प्रॉप। तो यहाँ पर मैं तीन कार्बन इस तरीके से दर्शा सकती हूँ। तो देखिए तीन कार्बन मैंने दर्शा दिए। अगर मैं यहाँ पे क्या करूं कि इस ग्रुप को, इस ग्रुप को यानी कि एल्डिहाइड के ग्रुप को बीच में इस तरीके से डबल बॉन्ड ओ लगाऊं। अभी मैं आपको एक एग्जांपल दे रही हूँ। अगर मैं सी के ऊपर डबल बॉन्ड ओ बीच में लगाती हूँ तो हाइड्रोजन हम रख नहीं पाएंगे। हाइड्रोजन क्यों नहीं रख पाएंगे? क्योंकि दो बॉन्ड यहाँ से हो गए, दो बॉन्ड यहाँ से हो गए, यानी कि ये जो आपका एल्डिहाइड है अगर उसे कार्बन की चेन के बीच में आप लगा दोगे तो वो क्या बन जाएगा, कीटोन बन जाएगा। और अगर आप इसे कार्बन चेन के किनारे में लगाओगे, क्योंकि यहाँ पे कार्बन चेन के किनारे पे लगाने में ऐसा क्या होता है, कार्बन चेन के किनारे में लगाने में एक दो तीन, तीन बॉन्ड होंगे जिसमें आपको एक अलग से यहाँ पे हाइड्रोजन देना पड़ेगा। तो ये क्या बन जाएगा, ये आपका एल्डिहाइड बन जाएगा। और यहाँ पे आपको हाइड्रोजन तो लगाने हैं ही बाकियों में। तो इस तरीके से आपका एल्डिहाइड ग्रुप कहलाता है। और अगर हम यहाँ पे जो कीटोन है इस ग्रुप की बात करें तो जैसे सेम वही बात कि ये आपके कार्बन चेन के बीचों बीच लगेगा। अगर आप किनारे वाले पे लगाओगे तो एक हाइड्रोजन लगाना पड़ेगा, जिससे क्या बन जाएगा, एल्डिहाइड बन जाएगा। तो ये गलती आप नहीं करेंगे। आप क्या करेंगे, कार्बन चेन के बीचों बीच लगाएंगे और जिस कार्बन चेन में आप कीटोन को लगाएंगे उसमें हाइड्रोजन होगा ही नहीं। क्यों नहीं होगा? क्योंकि दो बॉन्ड यहाँ से बन गए, एक बॉन्ड यहाँ से बना, एक बॉन्ड यहाँ से बन गया। तो यहाँ पे तीन हाइड्रोजन यहाँ आ जाएंगे क्योंकि तीन चार बॉन्ड तो बनाने, और इसमें भी तीन हाइड्रोजन इस तरीके से आ जाएंगे। तो आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा गया था वो ये था कि ब्यूटेनॉन में कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, तो आपको ओ एन ई से इसे पहचानना था। आपके आने वाले एग्जाम में इस तरीके से स्ट्रक्चर से भी पूछा जा सकता है कि कौन सा स्ट्रक्चर किसका है, तो आपको फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे पहचानने आनी चाहिए कि कौन सा फंक्शनल ग्रुप कौन से, अ, यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप के अंदर यहाँ पे काउंट होगा। तो I hope ये चार अभी तक आपको यहाँ पे क्लियर हुए होंगे। अब इसके अलावा बाकी जो बचे हुए हैं वो आपके साथ डिस्कस करती हूँ। इसके बाद हम इस चैप्टर के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो यहाँ पे डिस्कस। अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे डिस्कस करूंगी, जिसे आप यहाँ पे हेलो एल्केन के नाम से जानते हैं। और इनमें आपको देखने को क्या मिलेगा, इनमें आपके ये पूर्व लगन होते हैं, यानी कि ये नाम के पहले लगते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे क्लोरो, ब्लोरो और आइडो। अब ये लगेंगे कैसे, जब इनके नाम यहाँ पे लिखे जाते हैं तो यहाँ पे हम इस तरीके से लिखते हैं क्लोरो, ब्यूटेन, यानी कि ये नाम के पीछे नहीं आएंगे, ये नाम के पहले आते हैं। और अगर हम इसका फॉर्मूला जो है वो अगर यहाँ पे बनाना चाहें तो आपको पता है कि ब्यूट मतलब कितने कार्बन, ब्यूट मतलब यहाँ पे होते हैं चार कार्बन। तो ब्यूट मतलब आप इथ मिथ प्रॉप ब्यूट, तो चार कार्बन मैं इस तरीके से यहाँ पे बना रही हूँ और Cl जो है आप कॉर्नर में इस तरीके से यहाँ पे लगा देंगे। अब आपके दिमाग में एक सवाल होगा कि Cl हमेशा कोने में ही लगेगा, ऐसा नहीं है। अगर नंबरिंग दी होगी यानी कि टू क्लोरो, अगर इस क्वेश्चन में यहाँ पे बोला गया होता है कि टू क्लोरो, अगर टू क्लोरो हमें बताया जाता है तो हम यहाँ से ये जो Cl है इसको हटा देते और दूसरे नंबर पे, अब देखिए अगर आप यहाँ से काउंट करेंगे तो ये दूसरा नंबर होगा, यहाँ से काउंट करेंगे तो ये दूसरा, तो दूसरे नंबर पे आप Cl इस तरीके से लगा सकते हैं। तो ये चीज आपका ब्रोमो के साथ भी होता है और यही चीज आपका आइडो के साथ भी होता है। इसके अलावा मैंने आप लोगों के साथ एल्कीन और एल्काइन तो पहले ही डिस्कस किए थे। एल्कीन का जो जनरल फॉर्मूला होता है वो होता है C N H two N, मतलब जितने कार्बन उसका जस्ट डबल आपके क्या होंगे, हाइड्रोजन होंगे। और अगर हम एल्काइन की बात करें तो इसका फॉर्मूला होता है C N H two N minus two. इसको जरा हम डायग्रामेटिकली एक बार मतलब इसके स्ट्रक्चर को बना के देखते हैं। जैसे कि अगर मुझे यहाँ पे ब्यूटीन बनाना है, अगर मुझे यहाँ पे ब्यूटीन बनाना है तो जरा मैं काउंट करके देखती हूँ कि इस केस में आपके जितने कार्बन होंगे उसका जस्ट डबल हाइड्रोजन होता है नहीं होता। तो ब्यूट मतलब कितने कार्बन, ब्यूट मतलब आप कहेंगे चार कार्बन। तो मैंने इस तरीके से बना दिया। अब आपको पता है कि ब्यूट में ई एन ई लगा है। ई एन ई का मतलब क्या होता है, जहां पे ई एन ई लगता है वहां पे लगता है आपका डबल बॉन्ड। तो डबल बॉन्ड अगर आपने इस तरीके से एक जगह पे लगा दिया, किसी एक जगह पे लगेगा, तो यहाँ पे अब आपको हाइड्रोजन लगाने हैं। तो अगर मैं यहाँ पे देखूं तो ये वाले कार्बन का एक बॉन्ड यहाँ पे बन रहा है, तो तीन बॉन्ड आप इस तरीके से बनाएंगे, टोटल आपको चार बॉन्ड बनाने हैं। इस कार्बन के दो बॉन्ड बन रहे हैं तो टोटल चार बनाने हैं, तो आप यहाँ पे दो और बनाएंगे। इस कार्बन को अगर आप गौर करते हैं तो इस कार्बन के दो बॉन्ड यहाँ से हैं, एक बॉन्ड यहाँ से है, तो टोटल तीन बॉन्ड होने की वजह से एक ही हाइड्रोजन लगेगा। और इस कार्बन की अगर मैं बात करूं लास्ट वाले की, इसके दो बॉन्ड पहले से हैं तो दो हाइड्रोजन लगेंगे। अब कार्बन गिन लीजिए, कार्बन कितने हैं, तो आप कहेंगे कि कार्बन इस केस में है चार, तो सी फोर लिखेंगे। और हाइड्रोजन जरा अगर हम इसे गिने तो एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, यानी कि इसका जनरल फॉर्मूला जो है वो यहाँ पे बैठ रहा है कि जितने कार्बन है उसका जस्ट डबल आपके हाइड्रोजन होते हैं। और यही चीज आपका एल्काइन में भी होती है। इनको पहचानने के लिए नाम के पीछे ई एन ई या फिर नाम के पीछे वाई एन ई जो है होता है ये छुपा होता है। अब इस टॉपिक के अलावा एक और टॉपिक है होमोलोगस सीरीज, उसको भी हम डिस्कस करते हैं, फिर कुछ क्वेश्चंस मैं यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करूंगी। अब मैं आप लोगों के साथ होमोलोगस सीरीज, जिसे आप समजातीय श्रेणी के नाम से जानते हैं, इसको जरूर डिस्कस करूंगी। मैंने आप लोगों के साथ इससे पिछले सेशन में यहाँ पे एक सीरीज लिखवाई थी, जिसमें सबसे पहले मैंने लिखा था मिथ, उसके बाद लिखा था इथ, फिर लिखा था यहाँ पे प्रॉप, फिर लिखा था मैंने ब्यूट। इस तरीके से मैंने चीजें लिखी थी। और अगर ये आपके सारे के सारे सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है तो इनके नाम के पीछे क्या आएगा, A N E, A N E, इस तरीके से आएगा। और अगर मैं इनके सूत्र की बात करूं तो जरा हम इनके सूत्र बना के देखते हैं। ये सारे के सारे आपके एल्केन ग्रुप से संबंध रखते हैं और एल्केन ग्रुप का सूत्र होता है C N H two N plus two. ये मैंने आपके साथ डिस्कस किया था ऑलरेडी। अब अगर मैं मीथेन की बात करूं तो मिथ मतलब एक कार्बन, तो मीथेन में अगर हम देखें तो एक कार्बन और हाइड्रोजन कितने होंगे, यानी कि हाइड्रोजन निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, कार्बन को टू से मल्टीप्लाई, कार्बन कितने एक, यानी कि टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू आएगा, उसमें प्लस दो कर देना है तो हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे चार, तो ये बन गया आपका मीथेन। इसके बाद अगर हम यहाँ पे इथेन बनाएंगे तो इथेन में कार्बन कितने होंगे, दो होंगे, दो कार्बन है तो हाइड्रोजन कितने होंगे, टू टू हो जाएगा फोर, और फोर में टू प्लस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा सिक्स। अब आप कहेंगे कि ये मैं क्या एक्सप्लेन कर रही हूँ, अभी आपको होमोलोगस सीरीज का कॉन्सेप्ट जो है वो समझ में आ जाएगा। अगर मैं प्रोपेन की बात करूं, प्रोपेन में कितने कार्बन होते हैं, तीन कार्बन, और तीन कार्बन तीन को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री टू आएगा सिक्स, सिक्स में दो प्लस करेंगे सेवन एट, तो हमने लिख दिया। इसके बाद ब्यूटेन की अगर मैं बात करूं तो कार्बन कितने चार, हाइड्रोजन कितने होंगे फोर टू एट, एट में टू प्लस करेंगे यहाँ आएगा टेन। अब अगर मैं इस श्रृंखला को देखूं, इस सीरीज को देखूं तो आप कहेंगे कि क्या फर्क है। अब मैं अगर इस सीरीज को यहाँ पे गौर करती हूँ तो इस सीरीज के अंदर मुझे देखने को क्या मिल रहा है कि हर स्टेप में आपको एक चीज जो है वो कॉमन दिखेगी। और कॉमन क्या दिखेगी कि यहां से यहां जब आप जा रहे हो तो एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का फर्क है, है या नहीं है। अब अगर आप यहां से यहां जा रहे हो तो एक कार्बन, जैसे दो से तीन कार्बन हो गए, एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का फर्क है, यानी कि छह से आठ हो गया। अब अगर मैं यहां से यहां जाऊं तो एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का फर्क हो गया। ऐसी सीरीज जिसमें इस तरीके का कॉमन गैप आता है वे आपका होमोलोगस सीरीज होते हैं। और अगर हम इसके एटॉमिक नंबर को निकालें, यानी कि सी एच टू के एटॉमिक नंबर को, एटॉमिक मास को निकालें, तो आप कहेंगे कि कार्बन का एटॉमिक मास कितना होता है बारह प्लस हाइड्रोजन का कितना होता है एक इंटू टू, यानी कि चौबीस एटॉमिक मास का जो है इनके बीच में फर्क होता है। और ऐसी सीरीज जिसमें सेम गैप हो, ये समान गैप क्यों लिख रहे हैं, सेम गैप इसलिए क्योंकि होमो शब्द का मतलब ही, समजाति शब्द का मतलब ही है कि सेम गैप। ऐसी आपकी सीरीज जिसमें सेम गैप यहाँ पे चल रहा होगा, सी एच टू का गैप, और अगर हम एटॉमिक मास में निकालें तो चौदह का गैप, ऐसी सीरीज आपकी कहलाएगी होमोलोगस सीरीज। अब मैं आप लोगों के साथ कुछ क्वेश्चन डिस्कस करती हूँ जिससे आज का ये सेशन आप लोगों को यहाँ पे क्लियर होगा। और अगर आपको ये सेशन यहाँ पे पसंद आया तो आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बीपीएससी 4.0 की जो प्लेलिस्ट है वो मिल जाएगी।
अब मैं आप लोगों के साथ कुछ क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करना चाहूँगी जिससे आपको आज के वीडियो का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों के सामने पहला जो क्वेश्चन है उसके अंदर बोल रखा है पेंटेन का जो स्ट्रक्चरल आइसोमर होता है वे कितने आपके पॉसिबल होते हैं। तो देखिए पेंटेन आपके ऐसे आपके कार्बन कंपाउंड होते हैं जिसमें पाँच कार्बन आपके एक साथ होते हैं। तो देखिए अगर मैं पेंटेन के आइसोमर बनाना चाहूँ तो एक स्ट्रक्चर किस तरीके से होगा कि एक स्ट्रक्चर के अंदर पाँच कार्बन इस तरीके से सीधे लगे होंगे। साथ ही साथ आप इसमें हाइड्रोजन ज्वाइन करके देख सकते हैं, जैसे कि लास्ट वाले कार्बन में कितने हाइड्रोजन, इसमें तीन हाइड्रोजन। तो इस तरीके से आप ज्वाइन करके देख सकते हैं। पर अभी हम कार्बन की चेन से इस क्वेश्चन के आंसर को करेंगे। तो एक आइसोमर तो आपका स्ट्रेट इस तरीके से बन सकता है। दूसरे केस में हम क्या कर सकते हैं, दूसरे केस में हम चार कार्बन को इस तरीके से लगाएँ सीधे और एक को इस तरीके से ब्रांचिंग में लगा दें, तो ये भी आपका एक आइसोमर बन जाएगा, जो ये मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए बनाया। अब दूस, दूसरा केस ये आप लोगों के लिए तैयार हो गया। तीसरा केस क्या बना सकते हैं, तीसरे केस में तीन कार्बन आप स्ट्रेट इस तरीके से लगाएँ और एक कार्बन ऊपर और एक कार्बन आप नीचे इस तरीके से प्लेस कर सकते हैं। तो टोटल अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो पेंटेन के कितने आइसोमर यहाँ पे पॉसिबल है, पेंटेन के टोटल तीन आइसोमर यहाँ पे पॉसिबल हैं। I hope ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर हम लोगों को क्या बोल रखा है, which of the following hydrocarbon represent the isomer of butane. Butane का आपको आइसोमर जो है वो आपको बताना है। ब्यूटेन में सबसे पहले तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि ब्यूटीन, सॉरी ब्यूटीन की यहाँ पे बात की जा रही है। ब्यूटीन में आपको ये देखना है कि ब्यूट मतलब कितने कार्बन, ब्यूट मतलब हमें पता है कि टोटल चार कार्बन होते हैं और जहाँ पर ई एन ई आ गया वहाँ पर आपका डबल बॉन्ड तो होगा ही होगा। तो ऐसा ऑप्शन जिसमें डबल बॉन्ड नहीं है, जैसे कि ये सी ऑप्शन, उसको आप काट दीजिए, क्योंकि ब्यूटीन का जो आपका आइसोमर होगा उसमें डबल बॉन्ड होना कंपलसरी है। इसके अलावा हमें इतना पता चल गया कि ब्यूटीन में चार कार्बन होंगे, बट अगर आप पहले स्ट्रक्चर को देखते हैं और गिनते हैं तो इसमें कार्बन कितने हैं, इसमें कार्बन है टोटल पाँच, तो ये भी नहीं हो सकता। अगर हम यहाँ पे डी ऑप्शन को गिने तो डी ऑप्शन में भी कार्बन कितने, एक दो तीन चार पाँच, तो ये भी नहीं होगा। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो होगा आपका बी ऑप्शन। इसके अलावा अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो देखिए आईयूपीएसी नाम आपको यहाँ पे बताना है और एक स्ट्रक्चर हम लोगों को इस तरीके से दे रखा है। और अगर हम यहाँ पे इस स्ट्रक्चर को देखें तो इस स्ट्रक्चर को देखते ही हमें क्लियर होना चाहिए कि इसके अंदर कौन सा फंक्शनल ग्रुप आपका छुपा हुआ है। इसके अंदर आपका छुपा हुआ है कीटोन। कीटोन कहाँ पे लगता है, कार्बन चेन के बीचों बीच लगता है और इस जगह पर यहाँ पे कीटोन जो है वो लगा हुआ है। इसके अलावा अगर हम इसके नाम लिखेंगे तो देखिए कीटोन जो है वे आपके नाम के पीछे आता है, ये तो हमें पता है कि ये आपका कहाँ पे आता है, सफिक्स में आता है।
अब यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ से अगर हम काउंटिंग करते हैं तो भी ये तीसरे नंबर पे, और यहाँ से अगर हम काउंटिंग करते हैं तो भी तीसरे नंबर पे। तो काउंटिंग हम करेंगे कहाँ पे? काउंटिंग हम इस तरीके से करेंगे, हम देखेंगे कि कार्बन की ये एक स्ट्रेट चेन है, साथ में एक ब्रांचिंग यहाँ से भी है। तो ये ब्रांचिंग भी कहाँ से सबसे कम नंबर पे आएगी? तो आप कहेंगे कि जब आप इस तरह से यहाँ से काउंटिंग करें, यानी कि एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो देखिए इस केस में यहाँ पे दूसरे नंबर पे क्या लगा है, दूसरे नंबर पे आपका मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, तो टू मिथाइल यहाँ पे हो जाएगा। और कार्बन की चेन कितनी है? कार्बन की चेन है पाँच की, तो आप यहाँ पे लिखेंगे पेंट। और ये जो आपका कीटोन ग्रुप है ये कौन से कार्बन के साथ लगा हुआ है? तो ये तीसरे कार्बन के साथ लगा हुआ है, तो थ्री ओन। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा two methyl pent three one. यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे करेक्ट आंसर है। इसके अलावा अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि ये आपको अलग-अलग स्ट्रक्चर जो है वो बना के दिखा रखे हैं, इनमें से कौन सा आपका यहाँ पे एल्डिहाइड का फंक्शनल ग्रुप जो है वो बताता है। तो देखिए सी ओ ओ एच जो होता है ये मैंने आपको बताया था ये कार्बोक्सिलिक एसिड का है, तो ये इसका आंसर नहीं है। अगर हम देखें तो सी डबल बॉन्ड ओ जो होता है ये आपका कीटोन का होता है, ये आपका नहीं होगा। अगर हम इस स्ट्रक्चर को देखें और इस स्ट्रक्चर को देखें तो यहाँ पे ये एरो की वजह से ये भी गलत हो जाएगा। यहाँ पे आपका सी जो ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर है, वो आपका किसका फंक्शनल ग्रुप है, वो आपका एल्डिहाइड का फंक्शनल ग्रुप है। अब देखिए एक और क्वेश्चन आप लोगों को नेमिंग बेस यहाँ पे दे दिया गया, इसकी नेमिंग भी हम यहाँ पे करके देखते हैं। तो देखिए नेमिंग करने के लिए सबसे पहले आपको स्ट्रेट कार्बन जो है चेन यहाँ पे ढूंढनी होगी। स्ट्रेट चेन क्या, आपको लॉन्गेस्ट चेन यहाँ पे ढूंढनी होगी, तो लॉन्गेस्ट चेन आपकी यही बनेगी, आप करके देख लीजिएगा इसको। इसके अलावा हम नंबरिंग कहाँ से करेंगे, यहाँ से नंबरिंग करेंगे या यहाँ से करेंगे, जहाँ से आपके ब्रांचिंग सबसे पास पड़ती है आप वहाँ से करेंगे। तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, तो हमने इस तरीके से नेमिंग कर दी, मतलब नंबरिंग कर दी। अब इसके अलावा यहाँ पे सी एच थ्री लगा हुआ है, यहाँ पे तीसरे नंबर पे सी एच थ्री लगाया और यहाँ पे दूसरे नंबर पे, मतलब दूसरे नंबर पे दो सी एच थ्री और तीसरे नंबर पे एक सी एच थ्री है, तो सी एच थ्री और सी एच थ्री को क्या बोलते हैं, सी एच थ्री को आप लोग मिथाइल के नाम से जानते हैं। इतना तो आप लोगों को क्लियर होगा। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो तीन सी एच थ्री लगे हैं, कौन कौन सी पोजीशन में, दो सी एच थ्री लगे हैं सेकंड पोजीशन में, एक सी एच थ्री लगा है थर्ड पोजीशन में, तो कितने सी एच थ्री हो गए, तीन। तो हम लिखेंगे टू टू थ्री।
Tri methyl, two two three tri methyl हमने लिखा और उसके बाद कार्बन की चेन कितने की है, कार्बन की चेन पाँच कार्बन की है, तो इसे पेंट एन, पेंटेन के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, और यहाँ पे अगर आप हिंदी वाले ऑप्शन को देखेंगे तो यहाँ पे टू टू होगा, ये यहाँ पे इस चीज़ को करेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका फर्स्ट ऑप्शन। आई होप आज के सेशन आपको पसंद आया होगा। आज के सेशन में इतना ही, अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले सेशन में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.